Hello everyone, आज के इस वीडियो में फिर से हाजर हूँ कुछ और नई अपडेट्स लेकर कुछ और नई जॉब वेकिंसिस के साथ तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे मौरे सिटी मनिपूर की सिटी है यहाँ पे कुछ न्यू रिक्वार्मेंट्स अपडेट हुई है तो जो भी कांडिडेट वहां से बिलॉंग करते हैं या आप काफी टाइम से सोच रहे हैं जॉब अपलाई करने का तो डेफिनेटली आप आज की इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए हो सकते हैं कि इन में से कोई भी जॉब आपके प्रफाइल से मैच करती हो सकती है पर आप जो हमें एक मैसेज डॉब कर सकते हैं कि आपको इस जॉब के रिक्वार्मेंट चाहिए उसके बाद पर हमारी टीम आपको प्रॉपर्ली अपडेट करेगी त्रू वाट्सएप बिना देर की हम स्टार्ट करेंगे आज की फर्स्ट रिक्वार्मेंट से रिक्वार्मेंट है प्रोजक्ट कॉडिनेटर की रिक्वार्मेंट है इसके लिए क्वालिफिकेशन व्यजुएशन चाहिए फुल टेम आपकी जॉब रहेगी सेलरी और टाइमिंग बेस जाए आपकी इंटरव्यू के उपर उस टाइम ही डिसाइड किया जाएगा क्या सेलरी पैकेज रहेगी और क्या आपकी टाइमिंग्स रहेंगी नेक्स्ट रिक्वार्मेंट जो है एक डेटा अनलिस्ट कांडिट के लिए है जिसके लिए मेल और फीजूए दोनों ही कांडिट अप्लाइ कर सकते हैं साथ ही साथ आपकी interview particular रहेगी जी हाँ आपके टेलिफॉनिकल interview होगी अगर वो selection हो जाती है उसके बाद यह आपकी walk-in interview की जाएगी qualification minimum graduate candidate prefer किया गया है दोनों ही candidate के लिए graduation compulsory रहेगी साथ ही साथ जो है fresher candidate और experienced candidate दोनों ही इस vacancy को easily apply भी कर सकते है उसके बाद बढ़ते हैं अगले vacancy की तरफ जो की tutor के लिए है online tutor की requirement है जिसे mathematics और science suitable subject की tutor का work रहेगा उनका और यह class timing आपकी mostly evening की हो सकती है जो की 2-3 घंडे की class time हो सकती है salary as per जितने भी hours आपको provide किये जाएगी उस according पर hour के according आपको salary दी जाएगी जो timing स्वेंगे exactly क्या रहेंगी वो during interview आपको बता दिया जाएगा कि इस job के लिए क्या exactly timing आपकी होंगी qualification आपकी mathematics field में अच्छी qualified अपके होने चाहिए अगर b8 candidate है अगर वो part time का सोच रहे हैं तो definitely वो इस तरह के candidate जो है easily apply कर सकते हैं इस vacancy के लिए next requirement जो है data entry executive की requirement है इसके लिए qualification के साथ साथ skills भी बहुत matter करेगा जी हाँ आपकी qualification minimum graduation है skills की बात की जाए तो आपको Excel, advanced Excel की अच्छे से knowledge होनी चाहिए आपको proper data entry work अपच्छे से आना चाहिए चाहिए वो billing relatable work हो या किसी भी type का data entry process हो तो आपको अच्छे से clear होना चाहिए तो ही आप इस vacancy के लिए applicable रहेंगे साथ ही साथ बात की जाए job timing की यह आपकी full time होती है 9 से 6 आपकी job रहेगी salary discuss will be during interview अभी आपको disclose नहीं किया जाएगा कि क्या salary package होगा जब interview ली जाएगी उस time में आपको exactly salary जो हो बताई जाएगी at last जो requirement है वो है telecalling executive की जी हाँ इसके लिए भी male और female दोनो candidate acceptable है बात की जाए qualification की 12th pass out है या graduate है दोनों ही candidate acceptable है requirement skills जो है good communication skills आपके होने चाहिए हिंदी और English में especially तो दोनों की जो communication skills अच्छे है तो definitely आप इस vacancy के लिए eligible होगे so guys यह requirement थी more city से अगर आपको लगता है इन में से कोई भी job आपके मतलब की है आप जल्दी से जाए comment box के तुरू हम inform कर सकते हैं आगे हमें आरी team जो है आपको properly reply करेगी कि इसको apply करने का आगे का procedure किया रहेगा साथी साथ हो सकते हैं कि हम आपकी सभी calls का answer ना करें क्योंकि आप मेंसे बहुत सारे candidate है जो directly call करते हैं तो सभी calls का response करना थोड़ा tough हो जाता है तो इसलिए आप try कीजिए आपकी जो भी query रहती हैं आप other strategy की strategy की बारे में शेयर करते हैं जो भी आप तक job पहुंचाई जाती है इसकी detail के लिए आपको कोई भी charge नहीं देना होता हम आपसे किसी तरह का कोई charge नहीं लेते यह बिल्कुल free of course services रहती है so guys video किती informative लगी comment करके बताना ना भूले thank you